भोजपुरी सिनेमा में हाल ही में अपने एक्शन से चर्चाओं में आए कलाकार एक्टर अजय दीक्षित 13वें भोजपुरी फिल्म अवार्ड समारोह में भोजपुरी फिल्म फूहड़ सिनेमा के लिए यूपी के कैबिनेट मिनिस्टर नंद गोपाल गुप्ता, अभिनेता सुरेंद्र पाल और आयोजक विनोद गुप्ता के हाथों विशेष अवार्ड से सम्मानित किए गए हैं। इस सम्मान के बाद अजय दीक्षित ने कहा है कि वो 13वें भोजपुरी फिल्म अवार्ड समारोह का धन्यवाद कहना चाहते हैं कि इस अवार्ड में उनकी फिल्म फूहड़ सिनेमा को नोटिस लिया गया और ये सम्मान मुझे दिया गया। ये फिल्म भोजपुरी फिल्मों की वल्गैरिटी के खिलाफ थी। इसके अलावा मेरी फिल्म बेटवा बाहुबली 2 4 category best design, best action, best item song और बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए नॉमिनेट में आया। इससे पहले बेटवा बाहुबली 1 के लिए सर्वश्रेष्ठ नवोदित अभिनेता का अवार्ड मिल चुका है। बेस्ट राष्ट्रीयता एकता अवार्ड फिल्म और बेस्ट नवोदित अभिनेता अवार्ड भी मिल चुके हैं। फिल्म नजरिया तो से लागी के लिए उन्होंने कहा कि आजकल भोजपुरी सिनेमा का स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ा है। यही कारण है कि न सिर्फ बड़े पैमाने पर फिल्म बन रही है बल्कि दुनिया भर में इसे नोटिस भी किया जा रहा है। इस सम्मान से वो बहुत एक्साइटेड है और आगे भी अच्छी भोजपुरी फिल्म बनाएंगे। अजय इन दिनों शिवकाली क्रिएशंस के बैनर तले बन रही भोजपुरी फिल्म सनम परदेसिया की शूटिंग में व्यस्त हैं, जिसकी शूटिंग पालघर मनोर में चल रही है। इसके निर्माता शकुन साहू और निर्देशक सुनील मोटवानी है। तो वहीं निर्देशक सुरेंद्र मिश्रा की फिल्म लाल इश्क में भी अजय नजर आने वाले हैं, जिसकी शूटिंग मुंबई में अगले महीने से होगी। इसके अलावा अजय दीक्षित की एक और फिल्म आखिर कब तक जल्द ही बॉक्स ऑफिस पर दस्तक देने वाली है। next9news bhojpuriya से ममता की रिपोर्ट।